नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। इस बार UP के लोकसभा चुनाव के जो रिजल्ट्स हुए हैं उसमें बड़ा उलटफेर देखा गया है, लेकिन बड़ी खबर आपको बता दें, INDI अलायंस के नेता जो चुनकर आए हैं, जो सांसद चुनकर आए हैं, उन पर तलवार लटक रही है। बड़ी खबर बता दें आपको, छह सांसद ऐसे हैं INDI अलायंस के जिस पर एक्ट के तहत, जिस पर आपराधिक मामले दर्ज हैं और अगर ऐसा होता है तो उनकी सदस्यता जा सकती है, तो लोकसभा में उनकी सीटें हो जाएगी कम। आपको बताएंगे कि इसमें कुछ BJP के नेता भी शामिल हैं और इसमें ज्यादातर INDI अलायंस के हैं। सबसे पहला नाम आपको बताएंगे, सबसे बड़ा नाम वो है गाजीपुर से सांसद अफजाल अंसारी। मुख्तार अंसारी की मौत हुई है और उनके भाई हैं अफजाल अंसारी। उन पर गैंगस्टर एक्ट के तहत पहले ही उन्हें चार साल की सजा सुना दी गई थी। और आपको बता दें कि पिछले दिनों हमने देखा था कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उनकी सजा पर रोक लगा दी थी, सजा नहीं दी थी ताकि वो लोकसभा चुनाव देखिए लड़ पाए, और लोकसभा चुनाव वो लड़ पाए हैं, लेकिन इनकी गैंगस्टर एक्ट के तहत जो मुकदमा दर्ज है उसमें अगर इनको दो साल से अधिक की सजा होती है दर्शकों, तो इनकी सदस्यता रद्द हो जाएगी, इनका नाम हट जाएगा लोकसभा से। और ये बड़ी खबर, और इसी की वजह से समाजवादी पार्टी के नेताओं को अब सोचना होगा कि किन किन गैंगस्टर्स को आपने टिकट तो दे दिया, जनता ने जिता भी दिया, क्योंकि जनता भोली है, जनता जानती नहीं है कि कौन-कौन से नेता ऐसे हैं और कि वो राजनीतिक पृष्ठभूमि के तो हैं लेकिन आपराधिक पृष्ठभूमि के ज्यादा हैं। आपको बता दें, मुख्तार अंसारी गैंगस्टर से राजनेता बने थे। मुख्तार अंसारी की जेल में हार्ट अटैक से मौत हो गई थी। उसके बाद से खूब मुद्दा बनाया गया कि UP सरकार यही कर रही है, माफिया का खात्मा कर रही है, तो लोग तारीफ भी करते थे और इधर के लोग जैसे समाजवादी पार्टी लोग, वो सब जो हो जाए समाजवादी पार्टी के जितने भी नेता हैं वो UP सरकार को घेरने का काम भी करते थे कि एक ही धर्म को टारगेट करती है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमने देखा कि कैसे विकास दुबे का भी इनकाउंटर हुआ था, वो तो ब्राह्मण समुदाय से थे, लेकिन हम आ, बता दें आपको कि INDI अलायंस के छह सांसद हैं। चलिए नाम आपको बता देती हूं कि कैसे इनकी सदस्यता अगर चली जाएगी तो BJP की बड़ी जीत हो जाएगी लोकसभा के अंदर, क्योंकि देखिए तैंतीस सीटें BJP ने जीती, सैंतीस समाजवादी पार्टी ने। Congress की बात करें तो Congress छह सीटों पर विजयी हुई और आरएलडी दो सीटों पर। तो UP की बात करें तो आरएलडी साथ में थी BJP के, तो BJP को तैंतीस प्लस दो यहां हो गए पैंतीस, तो पैंतीस सीटें यहां पर अलायंस को, एनडीए अलायंस को हो गया। और बता दें आपको Congress के छह और समाजवादी पार्टी के सैंतीस, तो जीत हुई INDI अलायंस की, ज्यादा उनकी सीटें बढ़ी हैं। तो देखिए इन सब मामले में बड़ा उलटफेर हो गया, लेकिन छह सांसद ऐसे हैं जिस पर तलवार लटक सकती है। आपको एक बार मैं नाम बताती हूं दर्शकों कि कौन-कौन से नेता ऐसे हैं जिन पर खतरे की घंटी मंडरा रही है, और अगर ऐसा होता है, ये चंद्रशेखर का भी नाम सामने आ रहा है, आजाद पार्टी के चंद्रशेखर आजाद का भी नाम सामने आ रहा है और उन पर भी मुकदमा दर्ज है। BJP से मेनका गांधी को जो जिस, जिस उम्मीदवार ने हराया उन पर भी मामले दर्ज हैं, आपराधिक मामले। तो देखिए अगर आप पे आपराधिक मामले दर्ज हैं तो सांसद की सदस्यता आपसे छिन जाएगी, जरा भी देर नहीं लगाएगी सरकार। आपको बता दें कि दो साल से सजा ज्यादा हो गई तो सदस्यता रद्द हो जाएगी। एक बार मैं आपको नाम बता देती हूँ, सबसे बड़ा नाम है अफजाल अंसारी का।
जो मुख्तार अंसारी के भाई हैं दर्शकों। उसके साथ मैं आपको बता दूं, लिस्ट से नगीना से सांसद चंद्रशेखर आजाद, आजाद समाज पार्टी जो मैंने आपको बताया, जौनपुर से बाबा सिंह कुशवाहा, ये भी समाजवादी पार्टी के हैं। सपा का रिकॉर्ड रहा है, जिस गाड़ी में BJP ये नारा लगाती है कि जिस गाड़ी में लगा है सपा का झंडा, समझ जाओ उसमें बैठा है गुंडा। तो ये देखिए समाजवादी पार्टी के ऊपर लांछन है और हमने देखा भी कि जमीनी स्तर पर वाकई गुंडागर्दी ज्यादा थी उत्तर प्रदेश में, जो अब खात्मे पर आ गई है। आपको बता दें, Yogi के सीट हारने से कुछ नहीं होता है। जो सीटें BJP ने हारी है उस पर नाराजगी थी और नाराज वोटर्स को मना लिया जाएगा तो BJP वापस से बढ़ जाएगी और विधानसभा चुनाव में एक बार फिर से कमाल कर सकती है। लेकिन आपको बता दें कि सुल्तानपुर से राम भूपाल निषाद, ये भी सपा के हैं, उन पर भी आपराधिक मामले दर्ज हैं। फतेहपुर सिकरी से राजकुमार चाहर, ये BJP के हैं, उन पर आपराधिक मामले दर्ज है। तो देखिए BJP भी ये कर सकती है। और वीरेंद्र सिंह, ये भी समाजवादी पार्टी के हैं। सहारनपुर से Congress जीती है, इमरान मसूद Congress के नेता हैं, वो जीत कर आए हैं, उन पर भी आपराधिक मामले दर्ज हैं। तो देखिए इसमें BJP के भी नेता का एक नाम है। और आजमगढ़ से धर्मेंद्र यादव सपा, इन पर भी आपराधिक मामले दर्ज हैं। हाथरस से अनूप प्रधान भारतीय जनता पार्टी के हैं, तो दो BJP के भी हो गए इसमें। BJP वो पार्टी है जो जीरो टॉलरेंस की नीति रखती है और अगर आपके भी सांसद पे आपराधिक मामले दर्ज हैं तो BJP भी एक्शन लेती है, ऐसा नहीं है कि अपनी पार्टी को छोड़ देती है। और बता दें आपको, बिजनौर से चंदन चौहान आरएलडी, उन पर भी आपराधिक मामले दर्ज हैं। और बागपत से राजकुमार संगवान आरएलडी, उन पर भी हैं। और बस्ती से राम प्रसाद चौधरी सपा। ज्यादातर आपने देखा समाजवादी पार्टी के लोग हैं जिन पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। अफजाल अंसारी को गैंगस्टर एक्ट में चार साल की सजा पहले ही हो गई थी, जहां पिछले महीने इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उनकी सजा पर रोक लगा दी थी, लिहाजा उन्हें लोकसभा चुनाव लड़ने की अनुमति मिल गई थी। लेकिन इस मामले में सुनवाई जुलाई महीने में दर्शकों होनी है और जुलाई महीने में हो गई तो अगर हाई कोर्ट ने अंसारी की सजा बरकरार रखी तो लोकसभा की सदस्यता उनकी चली जाएगी। हालांकि उनके पास सुप्रीम कोर्ट जाने का ऑप्शन है, सुप्रीम कोर्ट जाने का ऑप्शन है, लेकिन इसके बावजूद भी खतरे की घंटी तो है, आपको लड़ाई करनी होगी कोर्ट में। और अगर आप पाए गए दोषी तो आपको निर्दोष होने का सबूत इकट्ठा करना पड़ेगा, जो कि बहुत मुश्किल है। अफजाल अंसारी के बारे में कौन नहीं जानता, अगर गैंगस्टर की भाई है तो साफ छवि के तो नहीं होंगे। यही वजह है कि अफजाल अंसारी पर सबसे ज्यादा खतरा मंडरा रहा है। आपको बता दें, धर्मेंद्र यादव पर चार केस पेंडिंग है, समाजवादी पार्टी के हैं धर्मेंद्र यादव। सुनिए जरा, आजमगढ़ से धर्मेंद्र यादव के खिलाफ चार केस पेंडिंग है। बदायूं में दर्ज एक मामला है दर्शकों, जहां पर 21 दिसंबर 2023 को आरोप तय हो गए थे, पिछले साल आरोप तय हो गए इन पर, और अगर उन्हें दो साल की सजा हुई तो सदस्यता जा सकती है। धर्मेंद्र यादव सबसे बड़ा नाम है अफजाल अंसारी के बाद समाजवादी पार्टी के। और बता दें आपको, चंद्रशेखर के खिलाफ तो छत्तीस मामले हैं। चंद्रशेखर आजाद जो आजाद पार्टी के हैं और नगीना से जीत कर आए हैं, उन्हें यहाँ पर उनके खिलाफ 36 मामले दर्ज हैं, जहां चार अलग अलग मामलों में कोर्ट में इन पर आरोप तय हो चुके हैं। ज्यादातर मामलों में गंभीर धाराएं जोड़ी गई हैं। ऐसे में अगर इन मामलों में दो साल या उससे अधिक की सजा हुई तो उनकी सांसदी जा सकती है। और देखने वाली बात होगी, आपको बता दें सपा के राम भुआल निषाद की कहानी जरा सुनिए। मेनका गांधी को इन्होंने मात दी है, मेनका गांधी इस बार हार गई, BJP से हैं। आठ मामले दर्ज हैं, गैंगस्टर मामला दर्ज है, जानलेवा हमले के मामले में दो आरोप दर्ज हैं। सोचिए, जानलेवा हमला इन्होंने किसी पर किया था और इस मामले पर उनकी सांसदी जा सकती है। ज्यादातर समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट हैं, India अलायंस के कैंडिडेट हैं। तो देखिए, जीत कर तो आ गई India अलायंस, लेकिन इनकी पृष्ठभूमि में देखिए और कहा जा रहा है कि जनता अब अफसोस कर रही है। आपको बता दें, एक रिपोर्ट आपको बताती हूं जो आई है उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश से ये रिपोर्ट सामने आई है कि BJP के सांसदों से जितने लोग नाराज थे उन्होंने वोट नहीं दिया है इस बार, और वोट भी दिया तो समाजवादी पार्टी को दे दिया, तो वोटर शिफ्ट हुए। जाहिर सी बात है BJP कितने कम कैसे आ गए। कुछ लोगों ने यह सोचा कि भैया BJP को नहीं देंगे तो इन दोनों पार्टियों को तो नहीं देंगे जो जिनका इतिहास पुराना है। समाजवादी पार्टी ने तो बेड़ा गर्क कर दिया पूरे UP में, पूरा UP गैंगस्टर बना दिया और गुंडागर्दी कर दी। लेकिन यू, लेकिन Yogi आदित्यनाथ को देखिए आप, सफा सफाई करने में जुटे हुए हैं, सफाइयों की सफाई Yogi आदित्यनाथ कर रहे हैं, ये कहती है BJP. तो इस बार जिन्होंने वोट नहीं दिया वो अफसोस कर रहे हैं। ज्यादातर अयोध्या के लोग हो जाएं, चाहे यहाँ पर UP के कुछ सीटों पर जहां BJP को वोट नहीं गया है। तो अब देखिए BJP वोटर्स को मना रही है, लेकिन इसी बीच समाजवादी पार्टी अपना गढ़ फैला रही है और कह रही है कि इस बार विधानसभा चुनाव में अगर हो जाता तो हम जीत कर आएंगे। लेकिन देखिए, देखने वाली बात होगी, अब एनडीए सरकार बन गई है और अब सरकार और निष्पक्ष तरीके से काम करेगी और जहां जहां अपनी कमियां हैं वहां वहां उसको भरेगी। लेकिन समाजवादी पार्टी के ज्यादातर नेता जो जीत कर आए हैं उन पर गैंगस्टर एक्ट के मामले दर्ज हैं। देखने वाली बात होगी कोर्ट क्या सजा सुनाती है। बने रहिए, जो भी अपनी राय हो जरूर रखिए। शुक्रिया।